जगह एक और दावेदार चार। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं T20 World Cup की। Rinku Singh वो खिलाड़ी जिसके पास 80 का एवरेज है और 190 से ऊपर का स्ट्राइक रेट। जब इस क्या इस कैलिबर के खिलाड़ी की बात होती है तो बात कही जाती है कि यार अब आप इसको कैसे कहेंगे भैया आप हमारे प्लान में नहीं है। T20 World Cup आ रहा है, जून में खेला जाना है। अभी australia की सीरीज हुई है, इससे पहले इंग्लैंड की आयरलैंड की सीरीज हुई थी जहां पर Rinku Singh खेले थे। आयरलैंड की सीरीज में धमाल मचाया था उन्होंने, जो सैंतीस अड़तीस रन बनाए थे। आप उनको मत देखिए, आप वो देखिए कैसे पहले संभाला, कुछ रोके, कुछ बॉल रोके, उसके बाद जब बाउंड्री लगाई तो स्ट्राइक रेट यहां से यहां पहुंचा दिया। माने Rinku Singh को इतना पता था कि कैसे पारी को संभालना है। इसके बाद आते हैं australia सीरीज में। आप कहेंगे कि चार मैच में खेले, एक मैच में नहीं चले, लेकिन तीन मैच में क्या कमाल की पारी खेली। जहां पे जरूरत थी वहां पे दो छक्के चार चौके पच्चीस बॉल ले ली लगाने में, जहां पे जरूरत थी वहां पे नौ बॉल में भी लगा दिए। यानी कि Rinku Singh को अपने गियर बदलना बहुत अच्छे से आता है। अब अगर वर्ल्ड कप की बात करूं तो रोहित शर्मा की हम बात करेंगे, खेलेंगे। मैं मतलब अभी रिपोर्ट्स आई हैं कि बातचीत चल रही है, रोहित शर्मा ने कह दिया है कि भैया हमको बता दीजिए आपको हमको खिलाना है या आपके क्या प्लान है बीसीसीआई से, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यही माना जा रहा है कि भैया जल्दी वो अनाउंसमेंट हो जाएगी कि Rinku Singh का तो पता नहीं, बट रोहित शर्मा कप्तान के तौर पर वहां पर खेलने वाले हैं। अब आता है नंबर दो, ओपन कौन करेगा उनके साथ? शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़। ये दो नाम भले से अभी चर्चा में रहेंगे। आकाश चोपड़ा ने कहा कि भैया डायरेक्ट शूट आउट है, दोनों में से एक बंदा खेलेगा। नंबर तीन नंबर चार को छोड़ दीजिए, वहां पर ईशान किशन श्रेयस अय्यर की बात चल रही है, क्योंकि विराट कोहली के ऊपर ये कहा गया है कि टीम इंडिया और बीसीसीआई विराट कोहली से आगे निकल चुकी है। लेकिन अब आती है नंबर पांच की बात। ये वो जगह है जहां पर चार दावेदार हैं। Rinku Singh उसमें से एक है, केएल राहुल है, हार्दिक पांड्या है। इनके अलावा ईशान किशन भी इसलिए दावेदार हैं क्योंकि अगर विराट कोहली की एंट्री होती तो फिर यही जगह बचती है। अब आप कहेंगे कि ईशान किशन या केएल राहुल, एक विकेट कीपर चाहिए हमको, तो चलो एक इनमें से खिला लिया जाएगा। लेकिन अगर नंबर तीन पर पहुंच गए तो फिर इस जगह पर कौन आएगा? या फिर अगर चलो ठीक है, हम नहीं कहते कि विराट कोहली खेल रहे हैं तो एक नीचे जाएगा, छह नंबर पर विकेट कीपर को आप खिलाएंगे। Rinku Singh ने जिस तरह की फिनिश दी, जिस तरह के टच दिया पारी में, उसके बाद आप कहेंगे कि 80 के एवरेज के साथ और एक सौ सत्तानवे से ऊपर का स्ट्राइक रेट, इस खिलाड़ी का 190 से ऊपर का स्ट्राइक रेट, जो सूर्य कुमार यादव ने जिसके लिए कहा कि भाई हमें धोनी वाली झलक इनमें दिखती है, वो जो फिनिश जिस तरह से गेम को करते हैं। हम पिछले आईसीसी इवेंट्स में कर क्या रहे हैं, यही तो कर रहे हैं ना कि हम हम बड़े इवेंट पे जाकर चोक कर देते हैं। हम जो जो टैग चोकर्स का साउथ अफ्रीका को देते थे वो अब हमारे पास आ गया। ऐसे में अगर अगर हमें Rinku Singh वहां पर मिल जाते हैं तो फिर बात आएगी कि क्या Rinku Singh वो धोनी वाला टच देते हैं, क्योंकि जो केएल राहुल है वो केएल राहुल क्लासी बैट्समैन है, लेकिन हमने देखा आ, फाइनल में वो थोड़े से आखिर मतलब वो उनका गेम ही है कि पहले वो इनिंग को बहुत ज़्यादा स्ट्राइक रेट डाउन करके खेलते हैं, फिर उसके बाद एकदम से पेस अप करते हैं। आप श्रेयस हार्दिक पांड्या की बात करेंगे, फिटनेस उनका साथ नहीं देती।
जो अब बांग्लादेश के खिलाफ इंजर्ड हुए थे उसके बाद से अब सीधा आईपीएल में नजर आएंगे और आईपीएल में भी हमें अच्छे से पता है कितने मैचेस खेलते हैं, कितने मैचेस में वो इंजर्ड रह लेते हैं। तो ऐसे में ये दो तो आप कह देंगे चलो ठीक है रुक जाओ, इनसे ऊपर तो दावेदारी Rinku Singh की है। लेकिन अगर हम बात करेंगे ईशान किशन की, तो ईशान किशन एक वो खिलाड़ी हैं जो on and off on and off चलते रहते हैं, यानी कि आएंगे टीम में जाएंगे टीम से बाहर, आएंगे टीम में जाएंगे टीम से बाहर, इस तरीके से उनका गेम चलता रहता है। लेकिन अगर हम बात करेंगे Rinku Singh की, तो अब तक जितने मैचेस खेले सब में इंप्रेस किया है। ऐसे में अब जो सिलेक्टर्स हैं टीम इंडिया के, वो रिंकू अगर अगर रिंकू आईपीएल में परफॉर्म कर देते हैं तब क्या करेंगे, क्योंकि तब तो इस एक जगह के चार दावेदार हैं और चार में से सबसे कहीं ना कहीं अगर मैं कहूँगा पलड़ा भारी किसका है, वो किसी और का नहीं Rinku Singh का है। आप सूर्य कुमार यादव को नीचे रख देंगे, आप केएल राहुल को अगर आप विकेट कीपर खिलाएंगे उनको नीचे रखेंगे, फिर जडेजा हमारे पास हैं, लेकिन जडेजा की बात करूंगा तो इतने अच्छे से फिनिश नहीं कर पा रहे हैं। पिछले कुछ वक्त से हमने देखा है जडेजा का बल्ला इतने अच्छे तरीके से नहीं चल रहा है। ऐसे में आपको क्या लगता है क्या Rinku Singh को मौका दिया जाना है, क्या दिया जाना चाहिए T20 World Cup में, या अभी आईपीएल का वेट करते हैं? चलिए देखते हैं आपको क्या लगता है, आप राय मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएं।